adjustment number कौन सा होगा बताओ 19 19 19 adjustment number 19 loss by fire या फिर loss by loss by theft या फिर loss by fire अगली ग्लास से पीछे वाले बच्चे जो बाते कर रहें इनको अलग-अलग बिठाऊंगा loss by fire या loss by theft सर अब loss by fire और loss by theft की बात करें ना तो यहां पे हमारे slavers में न सिर्फ goods की बात चलेगी अब कोई बच्चा पूचता है सर बिल्डिंग क्या अगर insurance हुआ तो वो कैसे treatment होगा तो वो slavers का party नहीं है सरफ क्या है goods अब मान के चलो आपका loss by fire या theft या या ये जो नुकसान है ना इस नुकसान को हम कहेंगे सर ये abnormal नुकसान है नुकसान दो तरीके का होता है एक होता है normal एक होता है abnormal नौर्मल तो routine nature का होना ही abnormal का मतलब होता है सर इसके अंदर शायद कभी-कभी हो जाए तो lost by fire या फिर theft कोई भी goods हो जाता है तो कभी-कभी होने वाला है तो आपका कभी-कभी होने वाले का अगर आपका मान लेते हैं अगर चोटा मुटा समान आपका है जितना महगा समान नहीं रखा हुआ तो आप इंस्वारेंस नहीं करवाते हो तो में भी पॉसिबल है कि आपका goods जो है इंस्योड होगा goods insured यानि insurance करवा रखा होगा या फिर दूसरा circumstances पॉसिबल है कि goods not यानि आपने insurance लिया ही नहीं है goods not insured यानि या तो आपने insurance करवा रखा है या फिर insurance नहीं करवा रखा है अगर insurance की बात करें अगर आपने करवा रखा है तो यहां दो बाते निकलेगी या तो आपको insurance claim मिलना तो तैह है क्योंकि insurance करा है तो insurance claim तो मिलेगा तो सर दो बाते हो सकती है या तो आपको मिल सकता है partly claim जो की generally होता है partly claim या मिल सकता है आपको full claim एक example के मदद से भी हम इसको समझेंगे एक example के से समझ लेंगे इसको मान लेते हैं कि मैंने insurance करवाया था goods का और मेरा goods का जो कीमत था वो था सर एक हजार रुपए का अब insurance करवाया था तो या तो insurance company मेरा जो नुकसान हुआ lost by fire insurance company बोले भईया तेरा नुकसान हजार का हुआ हम भरपाई कर देंगे पूरा हजार या बोल देगा insurance company भईया हजार का हुआ हम तो हजार नहीं देंगे हम आपको 700 रुपए देंगे तो ऐसे situation में partly claim मिलेगा तो सर कितना मिलेगा आपको सर? 700 और full claim में कितना मिलेगा आपको? पूरे हजार अगर partly claim आपका होता है तो partly claim का मतलब आपका पैसा पूरा नहीं मिला है और insurance में हमेशा याद रखना जब कभी भी पैसे नहीं मिलते ना आपको या जब कभी भी insurance company से पैसा मिलता है तो वो सारी चीजों को न चेक करते हैं सर अब सुनते भी जाना क्या करते हैं सर कैसे चेक करते हैं वो वो देखेंगे के भाईया ये actual में नुकसान है भी या फिर नहीं है फाइर की copy देखेंगे आस पर उससे पूछेंगे उसके बाद उनको तसली होगा फिर आपको insurance का पैसा ऐसा नहीं है कि आग लग गया और देखा रहे आग लग गया आपने बोल दिया और आपको payment दे दे ऐसा कभी नहीं होता पैसे आने में एक से दो मेने का वक्त भी लगता है तो अगर partly claim हुआ 700 रुपए तो सर जितना claim आपका हुआ है जितना claim वाला part है यह अभी मिलेगा नहीं सर कब मिलेगा यह थोड़े समय के बाद लेकिन कुछ तो ऐसा part है जो कि आपको मिलेगा जितना claim हुआ है वो मिलेगा थोड़े समय के बाद और जो part आपको नहीं मिला तो यहाँ पर entry देखना एक तो यह entry जाएगा सर profit and loss के debit side में profit and loss के debit जो आपको नुकसान हो गया दूसरा एक हो जाएगा पहले मैं इज़र यह लिख देता हूँ या तो एक तो सर्फ सबसे पहले तो less from purchase होगा less from क्योंकि नुकसान समान जला है तो less from purchase कई जगे पे book में closing stock से भी minus करते हैं तो लेकिर मैं less from purchase कर रहा हूँ दोनों का मतलब एक ही रह जाता है दूसरा क्या होगा सर profit and loss के debit side आ जाएगा debit side सर profit and loss के debit side क्यों क्योंकि आपका नुकसान हुआ है सर अगर 1000 रुपे का आपका समान जला और 700 मिला तो नुकसान कितने का हुआ है आपका 300 तो आपको 300 रुपे जो दिखाना है वो दिखाना है सर कहा profit and loss के debit और purchase से कितना minus होगा अगर समान 1000 का है insurance claim मिल रहा है समान तो 1000 का ही जला न तो purchase से 1000 minus और P&L में कितना आ जाएगा 300 माइनस नहीं 300 क्लेम जो भी मिला है वो चला जाएगा सर बैलेंशीट में वो कहां चला जाएगा बैलेंशीट में सर बैलेंशीट के कहां पे asset side balance sheet asset side balance sheet के asset side में claim चला जाएगा और कितने रुपे से जाएगा amount बताओ जितना आपको मिलने वाला है that is 700 रुपे अगर आपको partly मिलता है full claim अगर आपको मिलेगा na full claim का मतलब क्या है sir insurance company वो लिए चिंता मत कर हम आपको सारे पैसे देंगे तो सारे पैसे जब company देगी तो दो ही जगए entry जा सकता है सार दो जगए कहां जाएगा एक तो जाएगा sir आपका less from purchase less from purchase और दूसरा चले जाएगा balance sheet के assets में balance sheet के assets में as a claim अगर मेरा पुराने वाला ही example लो तो 1000 में कितना मिल गया हमें पूरा 1000 मिल गया तो 1000 रुपे कहां से minus हो जाना है sir यहां से आपका 1000 minus हो जाना है और दूसरा balance sheet के asset side में चला जाना है कितने रुपे जाएगा बताओ कितने जाना चाहिए sir पूरे 1000 रुपे यहां चले जाएगा पूरे 1000 रुपे balance sheet के assets में पहले देखिए समझ में आई बात आपको तो यह कई book के अंदर वो closing stock में से minus plus करते हैं लेकिन हम simple तरीके से यही follow करेंगे answer उनका और हमारे answer में रत्ती भर का भी फरक नहीं रहेगा पूरा full same रहेगा ठीक है अब कहतना है goods not insured तो जब insurance नहीं करा रखा तो insurance company के पास जाओगे भाईया claim दो वो तो भगाई देगा आपको किस बात का claim है ना तो insurance company का तो कोई लेना देना है ही नहीं तो यहाँ पे सारा का सारा आपका हो जाता है sir नुकसान एक तो sir loss हुआ है तो एक तो less from कहां से हो जाएगा sir less from purchase सो तो हो गा ही sir कई बार examiner ना चला की दिखा सकते है book value cost value दे रखा है तो हमेशा यहाँ पे जो लिया जाएगा na always लिया जाएगा बताओ दो value दे दे तो कौन सा लोगे हमेशा cost price whichever is lower मत कर देना यहाँ पे कौन सा लिया जाएगा हमेशा cost price examiner ने अगर दिया तो दूसरा क्या होगा sir दूसरा होगा profit and loss के debit side में पूरा का पूरा नुकसान हो जाएगा तो sir profit and loss के debit में अगर 1000 वाला ही example ले तो यहाँ भी 1000 और sir यहाँ भी 1000 तो यह adjustment loss by fire हो चाहे loss by theft हो करना ऐसे ही लेकिन सबसे बड़ा game changer सबसे बड़ा जो examiner आपको हमने इतना concentrate करके इसको सीखा होता है और ध्यान से सीखा होता है बातों बातों में एक बात भूल जाते हैं क्या भूल जाते हैं जैसे कि मानलो मैंने एक example दिया आपको आप इसका treatment बताना मैंने कहा कि मेरा trial balance है ठीक है trial balance दे रखा है और 31,3,2,021 का है यह मैंने कहा loss by fire loss by fire 14,2,021 का था 1000 रुपे का और हमें full claim मिल गया full claim 1000 मिल गया तो इसका treatment क्या होगा loss हमारा 14,2,021 का था 5000 रुपे और हमें full claim मिल गया तो कहा कहा entry जाएगी बताइए इसका full claim मिल गया बताइए कहा कहा जाएगा कितने का नुक्सान हुआ कितने का नुक्सान हुआ 1000 का मिला कितना 1000 अगर हमसे method की बात करो तो कुछ ही यह वाला लग रहा है full claim तो कहां कहां जाएगा एक balance sheet के बोलने वाले बच्चे बोल रहे है balance sheet के assets में और एक purchase में से minus लेकिन हम ध्यान को इतना ज़्यादा concentrate कर लेते हैं adjustment पर date को ध्यानी नहीं देते सर ये अगले साल loss हुआ है मेरा trial balance कब का है तो एक चार तो अगला साल आ गया loss कब हुआ है यही examiner game आपके साथ खेलेगा यानि इस adjustment का कोई treatment ही नहीं है इस adjustment का कोई treatment तो date भी आपको ध्यान देना है समझ में आए मैं क्या समझाने की कोशिस कर रहा हूँ वो देखता है 2021-2021 किस date का क्या काम है यार यह तो ऐसे ही देते है आपने देखा सर यह तो पढ़ रखा अच्छा आधा loss वो आधा मिला claim मिला आपने पूरा जैसे मैंने समझा है वैसे करके आगए लेकिन examiner वहां cut लगा देगा बोलेगा इसको तो करना ही नहीं था क्योंकि यह loss कब हो रहा है सर next financial year में होके जाके हो रहा है इस बात का आपको ध्यान रखना है इसलिए मैंने यह point आपको बता दिया देखो जो जो चीज़े मैं बोलूँगा ना कि ध्यान रखना है ठीक है clear है बताइए कोई doubt तो बताइए कोई doubt